आज हम जो हमारे पास आटा बच जाता है रोटी बनाने के बाद में, उस आटे से आज हम मज़ेदार सी और चटपटी रेसिपी बनाएँगे। ये रेसिपी बनाना आसान है। सबसे पहले यहाँ पर हमें एक चम्मच ऑयल लेना है और उसके बाद हमें डाल देना है स्वादानुसार नमक और इस ऑयल में हमें ये नमक अच्छी तरह से मिला देना है। हमारे घर में रोटियाँ बनाने के बाद थोड़ा सा आटा बच जाता है, वो आटा हमें ले लेना है। और अगर आपके पास आटा नहीं बचता है तो आप इस रेसिपी के लिए आटा गूँथ भी सकते हैं। इस प्रकार से हमने जो हमारा आटा बचा था वो हमने लिया है और जो हमने ऑयल और जो नमक का हमने मिक्सचर बनाया था उसमें हमें ये आटा अच्छी तरह से गूँथ लेना है ताकि हमारे आटे को अच्छी तरह से नमक लग जाएगा। इसके बाद उस आटे के हमें छोटी छोटी लोइयाँ बना के ले लेनी है। जिस प्रकार से हम छोटी रोटी बनाने के लिए लोइयाँ बनाते हैं और जैसे हम पूरी बनाने के लिए लोइयाँ बनाते हैं, उसी तरह से हमें ये छोटे छोटे बॉल्स तैयार कर लेने हैं। आप देख सकते हैं उस आटे के हमारे पास चार बॉल तैयार हो चुके हैं। यहाँ पर हमें सबसे पहले एक लोई ले लेनी है और उसमें थोड़ा सा सूखा वाला आटा लगा देना है और इसे अच्छी तरह से हमें बेल लेना है। बेलते समय यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यह ज़्यादा पतला और ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए। मीडियम सा हमें इसे अच्छी तरह से बेल लेना है। ज़्यादा समय नहीं लगता ये रेसिपी बनाने के लिए, जल्दबाजी में होने वाली ये रेसिपी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमारी ये रोटी अच्छी तरह से बेल के हो चुकी है। अब हमारी जो लोइयाँ बची थी उसकी भी हमने ये छोटी छोटी रोटियाँ बना के ली है। यहाँ पर हमें एक कढ़ाई लेनी है और उस कढ़ाई में पानी हमें गर्म कर लेना है। ठंडे पानी में हमें ये लोइयाँ नहीं डालनी है, गर्म पानी में हमें ये रोटियाँ डाल देनी है। पानी हमारा उबला हुआ होना चाहिए ताकि हमने जो इसमें रोटियाँ डाली है वो आपस में चिपकेंगी नहीं। इसके बाद हमें क्या करना है, ये अच्छी तरह से हिला देना है और एक चम्मच ऑयल डाल देना है। अगर आपको घी या बटर पसंद हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इस प्रकार से हम इसे पका लेना है। जब ये पक जाएंगी तो पानी के ऊपर ये तैरने लगेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये अच्छी तरह से पक चुकी है। इसे हमें ठंडा कर लेना है और फैन के नीचे सुखा लेना है। आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमने ये लोइयाँ जो हमने रोटियाँ बनाई थी छोटी छोटी वो अच्छी तरह से सुखा ली है। यहाँ पर एक पैन लेना है, उसके में एक चम्मच ऑयल डाल देना है, आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच हमें डाल देने हैं सरसों के दाने और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। इसके बाद तीन से चार लहसुन की कलियाँ हमें बारीक काट के डाल देनी है। एक प्याज लेना है हमें बड़ा बड़ा काटा हुआ, जिस प्रकार से हम पकौड़े बनाने के लिए प्याज काटते हैं उसी प्रकार से ये प्याज हमें काट के ले लेना है।
जब हमारा प्याज अच्छी तरह से पक जाएगा, इसके बाद हमें डाल देना है एक कप पत्ता गोभी और एक बड़ा छोटा काटा हुआ हमें टमाटर लेना है। एक शिमला मिर्च लेनी है छोटी छोटी काटी हुई। अब ये सब्ज़ी हमें अच्छी तरह से फ्राई कर ली है। उसके ऊपर हमें स्वादानुसार नमक डाल देना है और इसे अच्छी तरह से मिला लेना है ताकि ये सब्ज़ी अच्छी तरह से जल्दी से फ्राई हो जाएगी। इस सब्जियों पर आपको ढक्कन नहीं रखना है, वरना सब्जियों का कलर चेंज हो जाएगा। इसके बाद हमें लेना है एक चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस, एक चम्मच शेजवान चटनी और थोड़ा सा हमें लेना है सोया सॉस। इस प्रकार से हम इसे अच्छी तरह से मिला लेना है ताकि हमारी जो सब्जियां है उसे ये जो हमने मिर्च मसाले डाले थे वो अच्छी तरह से लग जाएंगे। ये रेसिपी आप अपने बच्चों को खिला सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, लंच या डिनर में भी आप ये रेसिपी कर कर खा सकते हैं। इतनी टेस्टी ये रेसिपी होती है। इस प्रकार से हमें ये रोटी के छोटे छोटे पीसेस हमें काट लेने हैं। अगर आपके पास इस प्रकार का चम्मच है तो आप काट सकते हैं, वरना आप चाकू की मदद से भी इसे काट सकते हैं। आप देख सकते हैं ज़्यादा पतला और ज़्यादा मोटा भी हमने नहीं किया है। सो हमने जो noodles बनाए थे आटे के वो इस हमें मसाले में डाल देने हैं और अच्छी तरह से फ्राई कर देने हैं। चलिए तो फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।